अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बखैर हूँ, उम्मीद है आप भी बखैर होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको गाइड करूँगा कि किस तरीके से आप अपने टिकट को एज अ PDF download कर सकते हैं। जी हाँ, यानी जो टिकट आपने IRCTC एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट के ज़रिए बुक किया है उस टिकट को आप PDF में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी PDF बना करके कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, ये स्टेप्स हम इस वीडियो में फॉलो करेंगे और आपको इजीली पता चल जाएगा। आपको किसी भी दुकानदार या फिर किसी भी एजेंट के पास में जाने की ज़रूरत नहीं है टिकट को डाउनलोड करवाने के लिए या फिर टिकट को प्रिंट करवाने के लिए, क्योंकि आपके पास में अगर PDF के रूप में, PDF के फॉर्म में आपका टिकट है तो उससे भी आप ट्रैवल कर सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं होती है। इट्स माई एक्सपीरियंस, ठीक है। तो आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट इस वीडियो को फॉलो कीजिए और टिकट को जो है एज अ PDF download कर लीजिए और इजीली आप बिना फिजिकल टिकट के ट्रैवल कीजिए। अगर आपको नहीं पता है कि किस तरीके से टिकट बुक कर सकते हैं तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप उसको फॉलो करके आप अपने लिए टिकट बुक भी कर सकते हैं बिना किसी एजेंट के पास में या फिर टिकट काउंटर पे गए हुए। जी हाँ, तो बिना टाइम को गवाए हुए लेट्स शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आप कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन करूँगा, मैं प्रेफर करूँगा कि आप भी क्रोम ब्राउज़र ही ओपन करें। सिंपली आप क्रोम ब्राउज़र पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर आने के बाद में सिंपली आप यहाँ पे सर्च कीजिए IRCTC, ये आपको सर्च करना है, यानी गूगल पे आपको IRCTC सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपको इसमें पहला वेबसाइट नज़र आएगा irctc.co.in। ये यहाँ पे नज़र नहीं आएगा तो नीचे में नज़र आएगा, लेकिन ध्यान रहे उसके ऊपर में लिखा हुआ रहना चाहिए www.irctc.co.in। सिंपली आप इस वेबसाइट को ओपन कीजिए। जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो आपके पास में एक अलर्ट आएगा, तो सिंपली आप स्क्रॉल अप करके, यानी इसी में स्क्रॉल अप करके आप इसको सिंपली, पहले तो ये अगर चैट वाला आता है तो सिंपली आप इसको क्लोज़ कर दीजिए, जो क्लोज़ का सिंबल है यानी कट का जो सिंबल था एक्स का। उसके बाद में सिंपली आप ओके बटन पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आने के बाद में आपको ऊपर में एक नज़र आएगा यहाँ पे ह्यूमन का आइकन, यानी आदमी का एक आइकन नज़र आएगा। सिंपली आप इसके ऊपर में क्लिक कीजिए। जैसे उसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपसे पूछेगा यूज़र नेम और पासवर्ड, तो यहाँ पे आपको अपने IRCTC का यूज़र आईडी और पासवर्ड इंटर करना है। उसके बाद में आपको नीचे नज़र आएगा यहाँ पे कैप्चा इंटर करने के लिए, तो सिंपली यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना वही चीज़ें आप यहाँ पे इंटर कीजिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कैपिटल एक्स, बड़ा अक्षर एक्स, बड़ा जी, उसके बाद में बड़ा बी, कैपिटल बी, उसके बाद में नंबर फाइव। उसके बाद में सिंपली आप साइन इन बटन पर क्लिक कीजिए, तो ये जो है आप साइन इन हो जाएंगे। जैसे आप लॉगिन कर लेंगे तो लॉगिन करने के बाद में ये आपको होम पेज पर लेकर के आ जाएंगे फिर से। तो अभी आपको करना क्या है, अभी आपको यहाँ पे जो फोर लाइंस नज़र आ रहे हैं इसके ऊपर में आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल अप करना है, थोड़ा सा ऊपर करना है। ऊपर की तरफ करने के बाद में आपको नजर आएगा माई अकाउंट। सिंपली आप माई अकाउंट पर क्लिक कीजिए, ये माई अकाउंट। उसके बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है माई ट्रांजेक्शन्स। उसके बाद में आपको क्लिक करना है बुकड टिकट हिस्ट्री। सिंपली आप क्लिक करेंगे बुक्ड टिकट हिस्ट्री पे। उस पर क्लिक करते ही यहाँ पे जितने भी टिकट्स होंगे, जितने भी आप बुक किए होंगे, सारे के सारे आपको नज़र आ जाएंगे ऑल जर्नीज़ में। अपकमिंग में जो भी आने वाला जर्नीज़ है वो आपको नज़र आएगा। सिंपली आप अपकमिंग पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जिस भी टिकट को प्रिंट करना है सिंपली आप उस टिकट पे क्लिक कीजिए। तो मुझे जो प्रिंट करना है वो मैं यहाँ पे देखूँगा कि मुझे कौन सा प्रिंट करना है। तो मुझे यहाँ पे प्रिंट करना है ये वाला टिकट, तो मैं सिंपली इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा। जैसे उस टिकट पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो है उस टिकट के सारे के सारे डिटेल्स मुझे बता देंगे यहाँ पे कि किसके नाम से टिकट निकला हुआ है और इसमें कितने टिकट्स निकले हुए हैं, सारे के सारे यहाँ पे मुझे बता देंगे। तो यहाँ पे मैं इसको देख लेता हूँ कि हाँ ठीक है, मुझे इसी टिकट को प्रिंट करना है। तो इसको प्रिंट करने के लिए आपको ऊपर में ही जैसे आप उस टिकट पर क्लिक करेंगे तो आपको नज़र आ जाएगा यहाँ पे पी एन आर नंबर, यानी ये जो आपको पी एन आर नंबर नज़र आ रहा है उसके बगल में आपको नज़र आएगा थ्री डॉट्स। सिंपली आप थ्री डॉट्स पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शंस नजर आएंगे। तो यहाँ पे आपको चूज़ करना है प्रिंट ई टिकट। सिंपली आप इसके ऊपर में क्लिक कीजिए प्रिंट ई टिकट पे। जैसे आप उसके ऊपर में क्लिक करेंगे तो ये जो है आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस लेकर के आ जाएगा। जैसे आप प्रिंट ई टिकट पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, यानी आपका टिकट जो इस तरीके से नजर आएगा। तो सिंपली आपको करना क्या है, स्क्रॉल अप करना है, स्क्रॉल अप करना है, ऊपर की तरफ करना है, करते हुए जाना है। तो आपको नीचे में, सबसे नीचे में एक नज़र आएगा बटन प्रिंट। सिंपली आप प्रिंट वाले बटन पर क्लिक कीजिए। तो ये जो है थोड़ी देर वेट कीजिएगा, कुछ देर तक वेट करने के बाद में जो है ये अपने आप आपको लेकर के आएगा एक और पेज पे, जहां पर ये बोलेगा आपको सेव करने के लिए एज अ पीडीएफ। अभी जो यहाँ पर लेकर के आ गया प्रीव्यू ऑप्शन के अंदर में, यानी प्रीव्यू में, यहाँ पर आपको वेट करना है कुछ देर तक, कुछ भी नहीं करना है, यानी प्रिंट वाले आइकन पर क्लिक करके आपको कुछ भी नहीं करना है, जस्ट वेट करना है थोड़ी देर तक। उसके बाद में आपको कुछ इस तरीके से जब नज़र आ जाएगा, यहाँ पे दिख जाएगा टिकट, तो अभी आपको करना क्या है, सिंपली आपको सेव बटन पर क्लिक करना है। सिंपली आप सेव बटन पर क्लिक कीजिए। जैसे आप सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो ये जो है आपको रीडायरेक्ट कर देगा आपके गैलरी के अंदर में, यानी फाइल के अंदर में, फाइल मैनेजर के अंदर में, ये डाउनलोड फोल्डर में। तो अभी आपको करना क्या है, यहाँ पे प्रिंट वाले, यानी जो प्रिंट लिखा हुआ है इसके ऊपर में क्लिक करके आपको टिकट का नेम दे देना है। तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ। टिकट का नेम देने के बाद में सिंपली आपको सेव बटन पर क्लिक कर देना है। ये जो आपको सेव बटन नज़र आ रहा है, सिंपली आप सेव बटन पर क्लिक कीजिए। तो ये जो टिकट है आपके फ़ोन के अंदर में फाइल में सेव हो जाएगा, फाइल मैनेजर के अंदर में ये सेव हो जाएगा। जी हाँ, अभी जो ये रिडायरेक्ट करेगा आपको यहाँ पे रिडायरेक्ट कर दिया इसने, ठीक है, कोई बात नहीं, जहाँ पे भी इसने रिडायरेक्ट किया है रिडायरेक्ट करते रहने दीजिए। सिंपली आप एक बार इसको बैक कर लीजिए। बैक करने के बाद में आप जाएंगे यानी फाइल मैनेजर के अंदर में जाएंगे। तो मैं यहाँ से फाइल मैनेजर में चले जाता हूँ। मेरे पास में गूगल का फाइल है, सिंपली मैं फाइल मैनेजर में चले जाऊँगा। यहाँ पर आने के बाद में आपको जाना है डाउनलोड वाले फोल्डर में, या फिर आप सिंपली इंटरनल स्टोरेज में जाइए। उसके बाद में आप यहाँ पर आकर के मैं इसको सॉर्ट कर लेता हूँ, sort by date, newest date first. उसके बाद मैं सिंपली डाउनलोड वाले फोल्डर में जाऊंगा और यहाँ पर आने के बाद में देखिए वो जो टिकट मैंने जस्ट अभी वहाँ से डाउनलोड किया एज ए पीडीएफ, वो यहाँ पे नज़र आ रहा है। सिंपली मैं इसके ऊपर में क्लिक करके मैं इसको देख सकता हूँ ड्राइव पीडीएफ व्यूअर के अंदर में। जी हाँ, इस तरीके से जो है आप अपने बुक किए हुए टिकट को प्रिंट कर सकते हैं एज अ PDF, जिस तरीके से एजेंट करते हैं। अब इस टिकट को आप चाहे तो नॉर्मली प्रिंट करवा लीजिए या फिर आप चाहे तो इसी को आप सफ़र करते दौरान इसी टिकट को आप दिखा दीजिए तो भी काम आपका हो जाएगा। कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपने अपने टिकट को एज अ PDF download कर लिया। जी हाँ, इसका आप अब आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। ट्रैवल करने के लिए आपको फ़िज़िकल टिकट की ज़रूरत नहीं है, यानी आपको किसी और के पास में जा कर के टिकट प्रिंट करवाने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपके फ़ोन में ये जो टिकट है वो टिकट रहेगा और बस आप ट्रैवल इजीली कर सकते हैं, कोई इशू नहीं आएगा। जस्ट आप उस PDF को दिखा देंगे तो कोई इशू नहीं होगा, क्योंकि इट्स माई एक्सपीरियंस, मैंने आपको बताया था। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको हेल्प हुई होगी इस वीडियो से। तो मिलते हैं इस तरीके के इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। जब तक के लिए अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और आप अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी तो पता चले कि किस तरीके से इस काम को हम अंजाम देते हैं और इतने आसान तरीके से जो है हम इस काम को करते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, आप अपने फैमिली का ख्याल रखिए और हाँ, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अस्सलामु अलैकुम एंड अल्लाह हाफिज़।